इंदौर जिले की नौ विधानसभाओं में मतदाताओं में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। चुनाव आयोग के निर्देशों के बाद सज धज के तैयार हुए आदर्श मतदान केंद्रों की मतदाताओं ने काफी तारीफ भी की। छुटपुट घटनाओं के बाद भी शांतिपूर्ण मतदान होने के साथ जिला निर्वाचन अधिकारी व कलेक्टर इलैया राजा टी ने एमपी न्यूज के संवाददाता धर्मेंद्र यादव से खास बातचीत की।
इंदौर में जिस प्रकार से लगातार सुबह से ही मतदाताओं में उत्साह देखने को मिल रहा है, लगातार जितने भी मतदान केंद्र बने हुए हैं काफ़ी लंबी लंबी कतारें वहां पर लगी हुई है। खासतौर पर युवाओं की बात करें, बुजुर्गों की बात करें तो सुबह से ही लगातार यहां पर मतदान में अपनी सहभागिता निभाते नजर आ रहे हैं। हमारे साथ में जिला निर्वाचन अधिकारी कलेक्टर इलैया राजा टी इस वक्त मौजूद हैं। सर, किस प्रकार का माहौल आप देख रहे हैं? सुबह से आप भी लगातार फील्ड में नज़रें बनाए हुए हैं, क्या लगता है आपको कि इस बार जो है मतदान का एक प्रतिशत एक हाई लेवल पर जाएगा इंदौर का?
अ, सबसे पहले तो एक्चुअली मैंने भी अभी है ना अभी अभी ना वोट डाल के आया हूँ। मुझे मतदाता होने से मुझे गर्व है एंड आपके माध्यम से यही अपील करूँगा कि मतलब है ना शीघ्र कि आप लोग है ना मतदान केंद्र तक पहुँचे, अपना अधिकार को है ना प्रयोग करें। ओवरऑल हमारी twenty five hundred and sixty one polling station में इंदौर ज़िले में पीसफुल इलेक्शन चल रही है। मतलब कहीं कोई है ना एज ऑफ now है ना इस पर्टिकुलर टाइम पे ना कोई इश्यूज़ नहीं है। एंड uh, ग्रामीण क्षेत्र में ना ज़्यादा है ना भीड़ है, अधि उत्साहित से लोग है ना आ रही है। शहरी क्षेत्र में भी है ना बहुत सारे पोलिंग स्टेशन में ना भीड़ का है ना स्थिति समझ में आ रहा है। I think ग्यारह बजे तक है ना मतदान वोटर टर्नआउट है ना और इम्प्रूव होते हुए दिखाई देगा।
सर, वैसे तो शांतिपूर्ण मतदान चल रहा है, छुटपुट घटनाओं की बात करें तो क्या किस प्रकार का जो है एक प्लान तैयार किया हुआ जिला प्रशासन ने, इसे जो घटनाएं जो घट रही है उसको कंट्रोल करने के लिए?
से हर पोलिंग बूथ में ना है ना हमारी ना पुलिस फोर्स है ना डिप्लॉयड है। क्रिटिकल पोलिंग स्टेशन में हमारी आर्म्ड पुलिस फोर्स है ना डिप्लॉयड है। उसके अलावा हमको कहाँ कहाँ लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन थोड़ा सा भी समझ में आता है, उसको हम लोग है ना डेफिनेटली वहाँ quick response team, sector police officer, sector police officer team and इसके अलावा एक फोर्स मोबिलाइजेशन के लिए पूरी प्लान है। एक डिसेंट्रलाइज्ड व्यवस्था भी हम लोग ने इस बार है ना की है। तो कहीं भी कोई भी है ना इश्यू नहीं रहेगा। कहीं कहीं छोटी मोटी ना विवाद भी होता है तो उसको तत्काल ना हम लोग सुलझाता है, निराकरण करता है। और कोई भी है ना मतलब अपना कानून का हाथ में लेता है तो डेफिनेटली उनके खिलाफ है ना सख्ती से कार्रवाई भी करेंगे। एंड ओवरऑल इंदौर जिले में बहुत है ना पीसफुल इलेक्शन है ना हो रही है।
आदर्श मतदान केंद्र को लेकर सर काफ़ी उत्साह है लोगों, अभी जिस प्रकार से हम लोगों ने जाके देखे हैं काफ़ी खुश भी हैं लोग और उसका जिस प्रकार से जो व्यवस्था यहाँ की है उससे भी काफ़ी खुश हैं।
यस, इस बार है ना ऐसे कम मतदान केंद्र नहीं, ऐसे पूरे जिले में एक सौ चार ऐसे आदर्श मतदान केंद्र है ना क्रिएट करने के लिए कोशिश किया। जैसे अभी भी हम लोग एक पिंक मतदान केंद्र पे ना खड़े हैं। एक महिलाओं के माध्यम से सभी कर्मचारी महिलाएं हैं, वो कॉम्पिटेंटली एफिशिएंटली है ना इस मतदान केंद्र को है ना चला रहे हैं। एंड डिफरेंट डिफरेंट टीम्स पे हम लोग ने इस बार आदर्श मतदान केंद्र बनाए। सिंस इंदौर ने छः बार है ना क्लीनेस्ट सिटी का अवार्ड जीता है, तो हम लोग पूरी इलेक्शन को नो वेस्ट है ना जीरो वेस्ट इलेक्शन पे ना हम लोग है ना करा रहे हैं। थ्री आर है, रिड्यूस रीयूज रिसाइकल, उस कॉन्सेप्ट पे हमारी मतदान केंद्र बनी हुई है। मध्य प्रदेश की संस्कृति, हमारी मालवा का संस्कृति, इलेक्शन की इतिहास, इस प्रकार का अदर टीम्स पर भी मतदान केंद्र बनाए। ये कोशिश किया गया है कि हमारे मतदाता हमारे मतदान केंद्र में पहुंचते गए तो उनको सम्मान तरीके से हम लोग है ना उसको है ना स्वागत करें एंड अपना है ना मताधिकार प्रयोग करने को है ना फैसिलिटेट करें।
पूरी है ना हमारी मतदान दल को हम लोग इस बारे में सेंसिटाइज किया है कि हम लोग है ना बहुत ही ससम्मान है ना मतदान मतदाताओं को है ना हम लोग है ना आमंत्रित करेंगे, वो है ना अपना वोट डालें।
यही लगातार जिस प्रकार से पूरे इंदौर में जिस जो मतदाताओं का उत्साह है वो काफ़ी देखने को मिल रहा है, क्योंकि सुबह से ही मतदाताओं की जो संख्या है वो हर मतदान केंद्र पर लगातार बढ़ती जा रही है। और धीरे धीरे जो युवाओं की बात करें या फिर बुजुर्गों की बात करें तो बुजुर्गों में खासा उत्साह यहाँ पर देखने को मिला है। सुबह से ही जितने जितने बुजुर्ग हैं काफ़ी ज़्यादा तादाद में यहाँ पर सुबह से तकरीबन सात बजे से यहाँ पर इंदौर में मतदान शुरू हो चुका था और उसके बाद शाम को छः बजे तक लगातार ये मतदान जारी रहेगा। इस वक्त इंदौर से MP News के लिए धर्मेंद्र यादव की रिपोर्ट।